सास को हुआ अपनी भूल का एसास दिल छू लेने वाली कहानी रादा जी एक आम मध्यम वरग्या प्रिवार की मुक्या थी वे अपने बेटे सुभम और बहु मीना के साथ रहती थी एक बेटी सीमा थी जो कि शादी के बाद अमेरिका में बस गई थी रादा जी के पती की मिर्टू बहुत पहले ही हो चुकी थी सुभम और मीना की साथी को पांस साल हो गए थे लेकिन अब तक उनकी कोई संतान नहीं थी रादा जी की बहु मीना भी जोब करती थी जो कि रादा जी को बिलकुल भी नहीं सुआता था वे जल से जल दादी बनना चाहती थी लेकिन मीना और सुभम ये अच्छी तरह से जानते थे कि अभी मीना का जोब करना कितना जरूरी था रादा जी अपने बेटे सुभम से इस बारे में बात करती तो सुभम किसी ना किसी भाने से बात को टाल देता था इसलिए वे मीना को ही परिशान करने के बहाने ढूंती रहती थी ताकि वे अपनी जोब छोड़ दे और अभी करोना काल में तो मानो उनके मन की मुराद ही पूरी हो गई थी हलांकि वे दिल की बुरी नहीं थी लेकिन पोते की चाहा मेवे नहीं चाते हुए भी ऐसा कर जाती थी अपनी हम उमर सहेलियों को दादी बनते देखकर उनका मन दुखी हो जाता था उस दिन भी घर में ऐसा ही कुछ हुआ ओफिस में काम की वज़े से मीना देर तक सोती रही और रादा जी को अच्छा कासा मौका मिल गया ए ये क्या बहू अभी तक सो रही हो पता है सुबह के दस बज गए सुबह भी बेचारा कब से उठकर ओफिस के काम पर लग गया है और तुम हो कि अभी तक सोई पड़ी हो चलो अब उठकर सब के लिए चाय नास्ता बना लो मुझसे कुछ हो नहीं पाता है वरना मैं तो तुमारे बरोसे कभी न रहती खुदी सब कुछ कर लेती सोरी माजी वह देर रात तक काम चलता रहा इसलिए सुबह सुबह ही सोप आई थी इसलिए समय का पता ही नहीं चला आप चलिए मैं अभी जल्दी से आती हूँ हाँ हाँ ठीक है मेरा कुछ नहीं पर सुबह को देख लो उसे कुछ चाहिए तो नहीं कब से उठा है बेचारा हे भगवान मुझे जल्दी से ठीक कर दे ताकि मैं ही अपने बेटे का ध्यान रख सकूं रादा जी ने नाट के अंदाज में कहा रादा जी ने अपनी बहु मीना को उठाते हुए कहा मीना ने घड़ी देखी तो वाके में दस बज गए थे आज उसकी आँख कैसे नहीं कुली वै जल्दी जल्दी अपने काप निप्टा कर हॉल में आई तो सुबह में अपने लैप्टॉप के साथ ओफिस का काम कर रहा था उसने कीचन में जाकर चाय नास्ता बनाया और फिर रात के बरतन साफ किये और जाड़ू पोचा करके नहाने चली गई दरसल करोना वाइरस की बढ़ती बिमारी की वज़े से सहर में पूरी तरह लोकडाउन किया गया था इसलिए काम वाले बाई भी नहीं आ रही थी मीना खुद एक इंटरनेशनल कंपनी में काम करती थी उसका ओफिस टाइम निश्यत नहीं होता था अधिकतर उसे रात में देर तक काम करना होता था कल भी उसका काम देर तक चलता रहा इसलिए वै देर तक सोती रही मीना नहा कर आई तो देखा की उसकी सास अपने कमरे में अपनी सहेली से फोन पर बात कर रही थी बाचित में अपना नाम सुनकर मीना सास की बात सुनने लगी अरे सार्दा तुम भी अपनी बहु को जादे सर पर मत बैठाओ बहु को जादे उड़ने दोगी तो कल को अपनी नोकरी के चक्कर में वे तुम्हे ही घर की नोकरानी बना कर छोड़ेगी मैं तो वही शुरू से ही मीना के नोकरी करने के खिलाब थी अब करे नोकरी सोक से पर साथ साथ घर के काम भी करे मैं तो बदन दर्द का भाना बना कर बैठ जाती हूँ नहीं तो सारे काम का बोज मेरे सिर पर आगिरता मैं कोई मुफ्त की नोकरानी थोड़ी ही हूँ मैं तो कहती हूँ तुम भी यही किया करो सास की बात सुनकर मीना की आँखों में आशु आ गए वह जी सास को बिमार समझ कर उसकी दिनदाथ सेवा करती थी उन्हें एक गिलास तक उठाने नहीं देती थी सारा दिन घर का और रात को अफिस का काम करके ठकान से चूर होकर भी उफ तक नहीं करती उसका यह फल मिला है उसे माना वे मेरी नोकरी के खिलाप है मगर यदि घर की किस्त नहीं होती तो वे अभी कभी नोकरी नहीं करती सुबम का बोज कम करने के लिए ही तो वे नोकरी कर रही थी केर अभी के मुश्किल समय में वे साथ से किसी भी बात पर बहस नहीं करना चाहती थी जिससे घर का माउल खराब हो इसलिए वे उनकी बात को नजर अंदाज करके वहां से चली गई लेकिन उसकी नजरों में रादा जी की इज़त जरूर कम हो गई थी दूसरे दिन सुबह सुबह रादा जी की बेटी सीमा का अमेरिका से फोन आ गया सीमा की साथ उसके पास अमेरिका आई हुई थी आदत की अनुसार रादा जी ने जैसे ही सीमा की साथ की बुराई करनी चाही वैसे ही सीमा ने उसे डपट दिया मा आप बिल्कुल भी माजी के बारे में अनाप सनाप नहीं बोलेंगी पता है आपके चक्कर में आकर मैंने उनके साथ कितना बुरा वैवार किया था लेकिन आज मुझे उनकी कीमत पता चल गई तुम तो उनके यहाँ पर आने के कितने खिलाप थी मगर आज अगर वें यहाँ नहीं होती न तो मा नाजाने हमारा क्या हाल होता तुम्हें तो पता ही है कि मेरा नोकरी करना कितना जरूरी है करोना में यहाँ भी ऐसा कहड आया है कि घर से ही सब करना पढ़ रहा है कित्टू का बेबी केर सेंटर भी बंद है मैं और राजेस फूल टाइम बीजी रहते हैं ऐसे में मा जी ने अकेले ही कित्टू के साथ साथ पूरे घर का सारा काम संभला हुआ है मुझे कुछ भी नहीं करने देती अगर वे नहीं होती तो मा हमारा क्या होता यह सोचकर ही रोंग्टे खड़े हो जाते हैं सस में मा वे कोई साथान महिला नहीं है बलकि मेरे लिए तो देवी के समान है मेरे इतना अपमान करने के बावजूद हो सीमा रोने लगी उसने फोन कट कर दिया सीमा की बात सुनकर रादाची की आँखे बराई उन्हें अपनी भूल का एसास हो गया था नीना तो वाकिए उनका कितना ख्याल रखती है उनकी कड़वी से कड़वी बात का भी बुरा नहीं मानती उल्टे जवाब भी नहीं देती है वाकिए अभी का समय तो एक दूसरे को हुसला देने का है सारे गिले सीक्वे बुला कर एक दूसरे की मदद करने का है तो फिर वे स्वार्थ में कैसे अंदी हो गई थी इतना कैसे गिर गई कि ऐसे मुस्किल समय में अपने ही परिवार की साहता नहीं कर सकती उन्होंने उसी समय मीना को बुलाकर उसके सीर पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा मीना आज से घर के कामों की आधी जिम्मेदारी मेरी रहीगी मैंने आज तक तक तुम्हें जो भी कहा और किया उसके लिए सोरी चलो अब तुम जाकर आराम करो खाना मैं बना लूँगी इदर सास का बदला हुआ रूप देखकर मीना की भी आँखों में खुशी के आसू आ गए और अपनी सास के परती उसके मन में फिर से पहले वाला सम्मान वापिस आ गया था सायद हमारे जीवन में मुश्किल समय आता ही इसलिए है कि हमें एक दूसरे की एहमियत का पता चले अपनी गलतियों का एहसास होने और आगे बढ़कर माफी मांगने से वाके इनसान छोटा नहीं बलकि बहुत बड़ा हो जाता है रादाजी की तरह तो दोस्तों आपको मेरी एक कहानी कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं ऐसी किसी नई कहानी के साथ तब तक के लिए बाई बाई